बीते दिनों Nagaland के मोन जिले में हुई गोलीबारी की घटना में असम राइफल्स के एक जवान समेत कुल पंद्रह लोगों की मौत हो गई थी। इस घटना को आधार बनाकर Social media पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में सेना की वर्दी पहने कुछ जवान और लोगों के बीच झड़प होती नजर आ रही है। वीडियो में दिख रहे सभी जवान बंदूकों से लैस हैं, जबकि पास खड़े लोगों ने हाथ में लंबे चाकूनुमा हथियार पकड़ रखे हैं। झड़प तब शुरू होती है जब पास खड़ा एक व्यक्ति सेना के जवान की गर्दन पर चाकू रखकर उसे धमकाने की कोशिश करता है। बदले में सेना का एक जवान जमीन पर फायरिंग कर उस व्यक्ति को रोकने की कोशिश करता नजर आता है। दावा है कि ये वीडियो Nagaland में 4 दिसंबर 2021 को हुई गोलीबारी की घटना का है। Social media यूजर्स लिख रहे हैं कि उकसाए जाने पर भी आर्मी के जवान कभी भी पहले वार नहीं करते। खुद को पूर्व रक्षा अधिकारी बताने वाले ए के नैथानी ने वायरल वीडियो ट्वीट कर अंग्रेजी में कैप्शन दिया है, जिसका हिंदी अनुवाद है कि इस तरह उकसाने पर कोई कैसी प्रतिक्रिया देता है। सैनिकों द्वारा दिखाए गए संयम पर ध्यान दें, आप अपना निष्कर्ष निकाल सकते हैं। बीजेपी नेता अश्विनी उपाध्याय ने वायरल वीडियो को ट्वीट कर लिखा, सेना का धैर्य देखिए। कई और Social media यूजर्स ने भी वायरल वीडियो को शेयर कर Nagaland की घटना से जोड़ा था। The Lallantop ने वायरल दावे की पड़ताल की। हमारी पड़ताल में वायरल वीडियो के साथ किया जा रहा दावा भ्रामक निकला। वायरल वीडियो Nagaland में हुई घटना का नहीं बल्कि Colombia का है। वायरल वीडियो की पड़ताल के लिए हमने वीडियो के एक फ्रेम को रिवर्स इमेज सर्च की मदद से खोजा। सर्च में हमें केबल नोटिसियाज टीवी के यूट्यूब चैनल पर 5 जनवरी 2018 को पोस्ट की गई एक न्यूज़ रिपोर्ट का वीडियो मिला। इस वीडियो का टाइटल स्पेनिश भाषा में है, जिसका हिंदी अनुवाद है कोरिंटो काउका में मिलिट्री और स्थानीय लोगों में टकराव। साथ ही वीडियो से जुड़े कीवर्ड्स को सर्च करने पर हमें Colombia की न्यूज़ website एल टिएम्पो पर 14 जनवरी 2018 को पोस्ट किया गया एक आर्टिकल मिला। आर्टिकल में मिली जानकारी के अनुसार जब सेना के जवानों ने काउका इलाके के उत्तर से अवैध कब्जा हटाने की कोशिश की तो स्थानीय लोगों और सेना के जवानों के बीच झड़प शुरू हो गई। साथ ही लिखा है कि पब्लिक सर्वेंट के खिलाफ हिंसा करने और किसी अन्य की संपत्ति को नुकसान पहुंचाने के अपराध में दो लोगों पर मुकदमा भी चलाया जाएगा। The Lallantop की पड़ताल में वायरल वीडियो के साथ किया जा रहा दावा भ्रामक निकला। वायरल वीडियो Colombia में आर्मी के जवान और स्थानीय लोगों के बीच हुई झड़प का है। इसे साल 2018 में केबल नोटिसियाज टीवी यूट्यूब चैनल पर पोस्ट किया गया था। वायरल वीडियो का Nagaland में हुई गोलीबारी से कोई संबंध नहीं है। आपके लिए पड़ताल की थी हमारे साथी अंशुल ने। देखते रहिए दी लल्लनटॉप। शुक्रिया।